AWAAZ INDIA TV चैनल देख रहे सभी दर्शकों को मेरा जय भीम नमोदय। मेरे साथ हैं वरिष्ठ अधिवक्ता सुप्रीम कोर्ट के Adv Bhanu Pratap जी, जो राष्ट्रीय जनहित संघर्ष पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। सर, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सभी को मेरा जय भीम, नमो बुद्धाय।
भानु Bhanu Pratap जी, देखा जाए तो इस समय पूरे देश के अंदर जो हाहाकार मचा हुआ है और ये जो वर्तमान की सरकार है, इस सरकार के विरोध में तकरीबन देखा जाए तो चाहे दिल्ली की बात की जाए, उत्तर प्रदेश की बात की जाए, महाराष्ट्र की बात की जाए, गुजरात की, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, कर्नाटका, मतलब पूरे देश के अंदर विरोध प्रदर्शन चल रहा है। मैं बात करना चाहूँगा राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर कानून के बारे में बात करना चाहूँगा, जो NPR है उसके बारे में मैं आपसे जानना चाहूँगा। सरकार 1 अप्रैल से NPR लागू करने जा रही है, इस बारे में आपका क्या कहना है? हमारे दर्शकों को सूक्ष्म में थोड़ा सा बताने की कोशिश करें।
देखिए, पहले तो थोड़ा NPR को समझने की जरूरत है।
जी।
NPR का मतलब नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, यानी राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर।
जी जी जी। जी जी।
ये, ये जो बनाया गया है ये बिल्कुल ही गैर कानूनी है।
जी।
कैसे गैर कानूनी है इसको आप समझें कि एक जो कानून है नागरिकता अधिनियम 1955, यानी हमारे देश में कोई भी व्यक्ति आए उसको नागरिकता देने का कानून है, या हमारे देश में कौन व्यक्ति जो रह रहे हैं, जो व्यक्ति हैं, उनकी नागरिकता कैसे कैसे है, ये नागरिकता का जो कानून 1955 का है, जो संविधान के अनुच्छेद 5 से लेकर 11 तक जितने प्रतिबंध वो अनुबंध हैं उनके तहत ये पार्लियामेंट ने कानून बनाया 1955 में।
हम्म, हम्म।
इस कानून के तहत एक 2003 में वाजपेयी सरकार के समय में इसमें एक अमेंडमेंट किया गया इस कानून में, और अमेंडमेंट किया गया सेक्शन 14 ए उसमें जोड़ा गया।
हम्म। हाँ, हाँ। जी।
उस सेक्शन 14 ए में यह कहा गया कि एक नेशनल सिटीजनशिप आइडेंटिटी कार्ड ये इश्यू किया जाए लोगों को जो भी यहां के हमारे नागरिक हैं।
हम्म, हम्म।
अब वो इश्यू किया जाए तो उसके लिए क्या हो कि national register for citizenship, National register of citizen, Indian citizen, ये एक रजिस्टर बनाया जाए।
hmm.
ये सेक्शन 14 ए जो जोड़ा गया 2003 में, ये उसके अंतर्गत है।
हम्म, हम्म।
और उसमें यह कहा गया कि इसकी प्रक्रिया कैसी हो, उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट रूल बनाया।
हम्म।
ये जो का, ये जो कानून था ये 2003 में, यानी 10 दिसंबर 2003 को ये संशोधन इस नागरिकता कानून 1955 में किया गया और ये सेक्शन 14 ए जोड़ा गया।
इसके अंतर्गत जो रूल बनने थे वो रूल इस कानून के लागू होने के बाद बनने थे।
हम्म
लेकिन बहुत अजीब स्थिति, जो सबसे ज्यादा बड़ी दिक्कत यहां पर है, दो तीन दिक्कतें मैं आपको बताऊंगा, ये बड़ा खतरनाक वो है कि ये कानून बना तो दिसंबर 10 दिसंबर 2004 तीन में, लेकिन इसको जो ये कानून लागू हुआ वो हुआ 3 दिसंबर 2004 को, यानी एक साल बाद ये कानून लागू हुआ।
हम्म हम्म हम्म
पर ये जो रूल है ये उस कानून के लागू होने से पहले ही 2003 में बना दिए गए।
हम्म हम्म
ये रूल 2003 में, आ, मैं जो अगर सही है तो 10 दिसंबर 2003 को ये रूल बना दिए गए, ठीक है ना जी, वो जो 10 दिसंबर 2003 को ये रूल बना दिए गए।
जी। हम्म
सो जब कानून ही लागू नहीं है तो कानून नहीं है।
हम्म
इसको ऐसे समझे राजकुमार जी कि माना थप्पड़ मारना जो है अपराध है, ये कानून बना दिया गया पार्लियामेंट ने, लोकसभा से भी पास हो गया, राज्यसभा से भी हो गया, राष्ट्रपति के साइन हो गए, लेकिन जब तक वो नोटिफिकेशन नहीं होगा और उसमें यह नहीं होगा कि ये किस तारीख से लागू होगा, तब तक पास होने के बावजूद भी वो कानून नहीं है।
जी। हम्म हम्म हाँ हाँ। हम्म हम्म
असली में कानून लागू होता है जब नोटिफिकेशन हो जाता है पूरे देश के अंदर, ठीक है।
पूरे देश के अंदर,
तो ये कानून बन गया 2003 में, लेकिन लागू हुआ 3 दिसंबर 2014 को और रूल बना दिए गए 10 दिसंबर 2000, सॉरी ये लागू हुआ 3 दिसंबर 2004 को, रूल बना दिए गए 10 दिसंबर 2003 को, लगभग एक साल पहले ही।
हम्म
तो जब तक कानून ही लागू नहीं है तो रूल कैसे बना सकते हो आप?
जी।
अधिकारी नहीं है सरकार को। सो ये रूल बना दिए गया। एक तो ये इसमें गैर कानूनी है इस तरह से, पहले लागू होगा फिर रूल बनेंगे।
हम्म
दूसरा उस एक और चीज है कि जो कानून ये बनाया गया उस कानून में सेक्शन 14 ए में कहीं भी NPR का जिक्र नहीं है, रूल बनाने का जिक्र है।
जी। हम्म
और रूल बनाए जब सरकार ने तो रूल जितनी उसको पावर दी गई उससे ज्यादा पावर उसने इस्तेमाल की। हक तो यह था कि पार्लियामेंट को पूरे दिशा निर्देश देने चाहिए थे कि जब नागरिकता का I card आप इश्यू करोगे तो कौन कौन नागरिकता नागरिक होना चाहिए, उसके रूल होने चाहिए कि कैसे कैसे कहां कहां से होगा, क्या पैमाना होगा नागरिकता का।
हम्म
संसद ने वो नहीं किया और रूल के माध्यम से गवर्नमेंट को दे दिया और गवर्नमेंट ने ये सारी चीजें कर दी और इसी गवर्नमेंट ने ये NPR इसमें रूल में कर दिया जो 2003 के ये रूल हैं।
हम्म
और इसको जो सीमा है उसकी, उस सीमा से बहुत आगे जाके इन्होंने कर दिया। क्योंकि उस स्तर पे क्या है कि एक राष्ट्रीय स्तर पे होगा आपका जो ये रजिस्ट्रार जो होगा, जो NPR का रजिस्ट्रार जो होगा, फिर दूसरी स्टेट लेवल पे होगा, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होगा, फिर नीचे जो है तहसील लेवल पे होगा, तालुका लेवल पे, और फिर उसके नीचे लोकल बॉडी पे होगा। और लोकल बॉडी वाले को अधिकार दे दिए कि वो कैसे तय करेगा कौन कौन नागरिक है क्या। ये जो सारी चीजें की गई हैं, ये NPR पूरी तरह से गैर कानूनी, गैर संवैधानिक, बिल्कुल अवैध कानून है, नंबर एक। नंबर दो, इसमें जो NPR है जो एक तारीख से लागू करने जा रहे हैं, एक, एक अप्रैल, हाँ वही मैं कह रहा हूं, एक अप्रैल से जो ये लागू करने जा रहे हैं, ये बहुत ही गलत तरीके से सरकार लागू कर रही है।
एक अप्रैल से। हम्म हम्म
देखिए इसमें क्या है कि आ, वो इसके जो है जो फॉर्मेट है, जो फॉर्म है, उसमें 21 कॉलम है।
जी।
पहले जो है 2010 में थे, इसमें 15 कॉलम थे।
हम्म हम्म
और इससे भी अलग अगर आप देखें तो इसके जो कानून है हमारा, इस कानून के तहत आ, या कि यूं कहूं कि मैं ये जो 2003 के जो रूल्स हैं इनके तहत नागरिक कौन होना चाहिए, जिसको आप नागरिक बनाएंगे या जो नागरिक है और नागरिकता रजिस्टर में जो NRC में जो जिसके नाम होंगे उसकी क्या क्या इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। नंबर एक, उसका नाम, उसके पिता का नाम, उसकी माता का नाम, उसकी जो है सेक्स यानी यानी वो किस आदमी है या औरत है, ठीक है ना जी।
फेल में हम्म
दूसरा उसका एड्रेस, परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस।
हाँ।
तीसरा उस व्यक्ति का जो है आ, क्या आ, उसका पहचान का चिन्ह क्या है कि क्या जिससे उसकी पहचान है।
हम्म हम्म
तो इस तरह से करके कुल बारह जो है उसके वो थे आधार, जिनके आधार पर वो रजिस्टर बनना था।
बनना था।
इससे ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए थी। वो आदमी शादीशुदा है या नहीं है, शादीशुदा हुआ है तो उसकी वाइफ का नाम क्या है, केवल ये आधार थे।
हम्म।
अब इसमें क्या हुआ है जो सबसे खतरनाक स्थिति, इन्होंने इसमें पंद्रह पहले थे कॉलम 2010 में, अब कर दिए इसमें 21, और जो छह कॉलम जोड़े वो बहुत खतरनाक है। वो क्या है छह कॉलम कि सोलहवें नंबर पे है कि आपके माता पिता का जन्म स्थान कहां पर है।
जन्म ठीक है।
दूसरा है कि आपके माता पिता की जन्म तिथि क्या है।
हम्म।
फिर है उसके कि आपका आधार कार्ड नंबर क्या है, फिर है आपका जो है इलेक्शन कार्ड नंबर क्या है, फिर आपका पैन कार्ड नंबर क्या है, और फिर आपका जो है वो फोन नंबर है क्या है।
हम्म।
अब आप इसको देखिए कि बहुत लोगों को यह नहीं मालूम होगा कि उनके माता पिता का जन्म कहां हुआ।
हम्म हम्म हम्म।
अक्सर उनका देखो कि जो लोग बेचारे रोड पर रहे हैं, अनाथ हैं, उनको कहां किसको मालूम है।
नहीं, इस तरह के तो करोड़ों लोग रहते हैं Bhanu Pratap जी, जो आदिवासी लोग हैं, सड़क पर रहते हैं, जो पटरी पे रहते हैं, बाढ़ वाली क्षेत्र में उनका पक्का आशियाना नहीं होता, वो लोग कहाँ से लाएंगे?
मैं बिल्कुल बिल्कुल आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं यही बात कह रहा हूं कि करोड़ों लोग तो ऐसे रहते हैं और ऐसे बहुत लोग हैं जो बचपन में ही जिनके माता पिता उन्हें छोड़ के चले गए, यानी कि उनका देहांत हो गया, वो कहां से बताएंगे कि उनके माता पिता कहां पैदा हुआ।
हम्म हम्म।
चलिए ऐसा भी अगर इसको मान लिया जाए, अब इससे जो अगला है कि माता पिता की जन्म तिथि क्या है। आप लगातार घूमते हैं, लगातार काम करते हैं, लोगों के संपर्क में होते हैं आप।
जी जी।
आपने देखा होगा कि कभी लोगों से पूछें, जो अब यहां हमारा देश जो है इसकी बड़ी दिक्कत यह है, आधी से अधिक आबादी अनपढ़ है।
हम्म। जी बिल्कुल।
जो गरीब लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, उन्हें किसी को नहीं पता ये क्या स्थिति है।
हम्म हम्म।
सो वो जो लोग हैं उनसे ये पूछा जाए भाई तुम्हारी जन्मतिथि क्या है, तो लोग ये कहते हैं अच्छा साहब ऐसे होगी होगी साहब मेरी इकतालीस के आसपास होगी होगी उम्र।
हाँ।
हाँ हाँ, उदाहरण देखिए मैं बताता हूं, जैसे मैंने कई लोगों से पूछा कि भैया आपकी जन्म की तारीख क्या है, मालूम है आपको?
उदाहरण के तौर पे बताते हैं।
बाबू ऐसा है कि हो गया मैं पैंतालीस के आसपास का हूं जी मैं, मतलब और किसी से पूछो जी
हम्म। मतलब घटनाओं से आकलन लगाते हैं कि उस देश में वो घटना हुई थी, ये हुआ था, वो था।
नहीं, जब नहीं नहीं वो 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 आंकड़ा लगाते।
हाँ।
दूसरी बात, वो जब उनसे जन्मतिथि पूछी जाती है तो वो उम्र बताते हैं, उन्हें जन्मतिथि का नहीं पता।
हम्म हम्म हम्म।
सो उनको अपनी जन्मतिथि का पता नहीं है, वो माता पिता की जन्मतिथि कहां से बताएंगे? बताइए आप कहां से बताएंगे? संभव ही नहीं है उनके लिए। और ऐसा ये केवल ऐसा नहीं है कि मुसलमानों के साथ में होगा, तो क्या दलित को पता है अपनी जन्मतिथि? अनपढ़ जो लोग हैं, निरक्षर जो लोग हैं, या किसी हिंदू को पता है, या किसी जो क्रिश्चियन को पता है, या ईसाई और बौद्ध को पता है? मतलब इसका जाति और धर्म से कोई लेना देना नहीं। अगर किसी से पूछा जाएगा तुम अपनी जन्मतिथि, अपने माता पिता की जन्मतिथि बताओ, नहीं बता सकेगा। ऐसे बहुत लोग होंगे और मैं दावे के साथ कह सकता हूं इस देश में इस हिसाब से 80 से 90 करोड़ लोग इस नागरिकता कानून से बाहर हो जाएंगे। यही बीजेपी चाहती है। दूसरा, आप इसके केवल यही नहीं है, एक वीडियो चल रहा है गृह मंत्री का, उसमें गृह मंत्री का कहना है कि जो आपके आपके माता पिता का और आपका जो जन्म का सर्टिफिकेट है वही इसका प्रमाण है और कोई दूसरा प्रमाण नहीं है।
हाँ।
आधार कार्ड जो सब में लिंक है वो प्रमाण नहीं है आपका।
अच्छी है।
अब आप एक बात बताइए कि आधार कार्ड हुआ, पैन कार्ड हुआ, इलेक्शन कार्ड हुआ, आपका कोई भी कार्ड नागरिकता के लिए वो ही नहीं, वैलिड नहीं है। यहां तक कि पंद्रह तरह के डॉक्यूमेंट जो NRC हुई है वहां पे आसाम में, पंद्रह तरह के डॉक्यूमेंट जिसमें जमीन के डॉक्यूमेंट है, वहां के प्रधान के लिखे हुए डॉक्यूमेंट है, जो सरकारी अधिकारी हैं, सरकारी काम करने वाला कानून को पटवारी, उनके लिखे हुए डॉक्यूमेंट, उसको नहीं मानिए गुवाहाटी हाईकोर्ट।
आसाम के अंदर। असम की अगर बात चल रही है तो असम में तो एक ही है कि नौसेना का एक जो 40 साल जवान नौकरी करने के बावजूद उसको डिटेंशन सेंटर में भेज दिया जाता है, वो वो जमानत करके आता है।
जमा गुवाहाटी हाईकोर्ट से उसको जमानत मिली।
हाँ।
तो इसी से आप केवल यही नहीं, जो हमारे वो रहे राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद, उनके परिवार के साथ में ये हुआ।
हम्म। जी।
जो वहां की मुख्यमंत्री रही लेडी एक, उनको खुद मुख्यमंत्री जो रही है उसको नागरिकता कानून से बाहर कर दिया गया।
हम्म हम्म
और अभी जो उदाहरण आए हैं एक हिंदू व्यक्ति का और एक मुस्लिम लड़की का, जो उदाहरण, उनके इतने डॉक्यूमेंट होने के बाद, पंद्रह पंद्रह डॉक्यूमेंट होने के बाद भी नहीं मानेगा। मां कह रही है कि ये मेरी बेटी है, इससे ज्यादा क्या सबूत हो सकता, उसको भी नागरिकता नहीं, नागरिक नहीं मानेगा। तो कितनी बड़ी दिक्कत है। सो ये जो चीजें हैं ये बहुत बड़ी दिक्कत हर जाति और हर धर्म संप्रदाय के लोगों के सामने आएंगी। केवल इससे मुस्लिम प्रभावित नहीं होगा, कह सकते हैं आपकी मुस्लिम को टारगेट पर रखा हुआ, लेकिन सब टारगेट पे है। यूं ही समझ लो कि मुस्लिम के कंधे पर बंदूक रख के चलाई जा रही है, दिख नहीं रही पर मरेंगे सब लोग जो उनके टारगेट में हैं, और वो सब एससी एसटी ओबीसी वाले सब उनके टारगेट में हैं, क्योंकि वो सब शूद्र हैं। समझो इस बात को, इस देश के एससी एसटी ओबीसी शूद्र हैं उन ब्राह्मणवादी हिंदुवादी व्यवस्था की नजर में, इसलिए वो सब टारगेट। एक चीज छोटी सी और बताना चाहूंगा, थोड़ा जरूर बात लंबी हो रही है लेकिन समझाना जरूरी है कि जो सरकार दो तरह से बड़ी दिक्कत कर रही है।
हाँ जी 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 जी। हाँ।
सरकार कह रही, गृह मंत्री का कहना, सरकार का गृह मंत्री का कहना है कि आपकी मर्जी है, आप उसमें कुछ इंफॉर्मेशन देना चाहो दे दो, कुछ छुपाना चाहो ना देना चाहो मत दो।
हाँ।
और दूसरा ये कह रही है कि आपको इसमें कागज देने की जरूरत नहीं NPR में। अब आप देखिए कि अगर आप कुछ इंफॉर्मेशन छुपा लेते हैं NPR में, कुछ नहीं दे पाते हैं, या यूं कहो कि माता पिता की जन्मतिथि पूछी जाएगी तो कोई नहीं बता पाएगा, तो उस स्थिति में क्या करोगे आप?
हाँ।
उसको या तो कॉलम खाली छोड़ दोगे। जैसे ही आप कॉलम खाली छोड़ते हैं वैसे ही आप डाउटफुल में आ जाते हैं, डी लिख दिया जाएगा उसमें फॉर्म पे डी।
जी।
और आपसे पूछे, आप पूछोगे भी डी का क्या मतलब, तो वो कहता है डी मतलब डन, तेरा काम हो गया। लेकिन डी का मतलब है डाउटफुल। और जब इनके सरकारी कर्मचारी दफ्तरों में बैठ के NRC करेंगे, क्योंकि NRC करने के लिए आपके घर पे नहीं आएंगे, NPR के आधार पर ही NRC करेंगे, क्योंकि NPR NRC का पहला जो है वो स्टेप है। सो उसमें जिसके नाम पे डी होगा उसको नोटिस भेजा जाएगा कि तू अब बता, सिद्ध कर कि तू इस देश का नागरिक है। तो इसमें हिंदू मुस्लिम का कहां लेना देना, इसमें सब मरेंगे, चाहे दलित हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे आदिवासी हो। फिर दूसरी चीज एक और गुमराह कर रहे हैं गृह मंत्री, ये समझाना बहुत जरूरी। गृह मंत्री का कहना है कि आप इसमें कोई डॉक्यूमेंट नहीं दें। अब आप देखिए कि आपका Aadhaar card, PAN card, bank account number, आपका राशन कार्ड नंबर, और आपका जो है ये आपका गैस सिलेंडर का नंबर, ये आपका जो है वोटर I card, सारे के और आपका फोन नंबर, सब सब एक जुड़ से जुड़े हुए हैं।
हम्म। ड्राइविंग लाइसेंस भी इसमें।
ड्राइविंग लाइसेंस हो, ये सारे जुड़े हुए हैं आपस में। एक इंफॉर्मेशन होगी सरकार के पास में, बटन दबाइए, बाकी सारी इंफॉर्मेशन आ जाएंगे, कोई वो ही नहीं है। तो डॉक्यूमेंट की क्या जरूरत है, सरकार को जो इंफॉर्मेशन चाहिए वो मिल गई। और ये बहुत ही गलत है, क्योंकि 2017 में 25 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने 9 जजेस की बेंच ने एक जजमेंट दिया, निजता का अधिकार, और ये सारी हमारी निजी इंफॉर्मेशन है, सरकार कोई सरकार नहीं ले सकती, लेकिन सरकार ले रही है तो यह अपराध कर रही है, गैर संवैधानिक काम कर रही है, गैर कानूनी काम कर रही है।
अच्छा Bhanu Pratap जी, अगला जो सवाल है बड़ा महत्वपूर्ण है। जिस तरीके से हम एनसी NPR की बात कर रहे हैं, CAA की बात कर रहे हैं और NRC की बात करें, क्या इन तीनों का आपस में कोई लिंक है?
हाँ बिल्कुल, देखिए मैंने आपको बताया कि ये जो बिल्कुल इनका लिंक है, ये सरकार जो है बहुत ही मतलब सबसे बड़ी दिक्कत यह होती है कि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री खुलेआम झूठ बोलते हैं, संसद में झूठ बोलते हैं, बाहर झूठ बोलते हैं, पब्लिक मीटिंग में झूठ बोलते हैं। सच बोलने में उन्हें क्या दिक्कत है मेरी समझ में नहीं आता, लेकिन झूठ बोल के गुमराह करते हैं। देखिए लिंक क्यों है, कि ये NRC और NPR ये उसी कानून के तहत हैं जिसे हम सिटीजनशिप एक्ट बोलते हैं।
जी।
यानी मेन जो एक्ट है 1955 का सिटीजनशिप एक्ट है, नागरिकता कानून 1955, उसी में संशोधन हुआ तो यह बना आपका CAA.
हम्म।
और इसी से पहले 2003 में जब इसमें संशोधन किया उसके तहत ये NRC आया, NRC उसके तहत आया। और अब जो 2019 में इन्होंने किया है ये CAA हुआ है। और उसी नागरिकता जो कानून इन्होंने जो बनाया NRC जो है, जो सेक्शन 14 ए 2003 में अमेंडमेंट किया, लागू कर दिया, इसमें इसमें इंसर्ट कर दिया, इसमें ऐड कर दिया इस नागरिकता कानून में सेक्शन 14 ए, उसी के तहत रूल बने, वो 2003 में रूल बना दिए, जबकि कानून लागू हुआ 2004 में। 2004 में कानून लागू है, रूल बना दिए 2003 में, उसी में ये जो NPR है, जबकि NPR के विषय में जो अमेंडमेंट हुआ है सेक्शन 14 ए जो लगाया गया, उसमें NPR के विषय में कोई जान कहीं कुछ भी कहा नहीं है, एक शब्द भी कहा नहीं है। तो सरकार ने जो कहा नहीं, जबरदस्ती उसे कैसे ऐड कर सकते हैं? और सरकार जो है जहां तक जनसंख्या की बात कर रही है, तो हर 10 साल में जो जनसंख्या की गणना हो रही है वो गणना 2011 में हुई, अब 2021 में होने वाली है, अगले साल होने वाली है। तो इसको NPR नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर की क्या जरूरत है सरकार को, जब एक ही तरह के दो रजिस्टर बनाने की क्या जरूरत है? लेकिन सरकार ने जिस तरह से बिल्कुल गैर कानूनी तरीके से ऐड किया है, इसी NPR के आधार पर सरकार NRC करेगी। सरकार के जो कर्मचारी हैं अपने सरकारी दफ्तरों में बैठकर जो सूचना कलेक्ट करेंगे NPR में, उसी के आधार पर NRC करेंगे और जिनको चाहते हैं उनको निकालकर बाहर करेंगे।
जो अपने हित के लोग होंगे उनको रखेंगे केवल।
निश्चित रूप से ये सब कुछ किया ही, देखिए इसीलिए किया जा रहा है कि इनका जो एजेंडा है, इसमें आप ऐसे भी ऐड कर सकते हैं कि ये CAA, NRC और NPR, इसमें एक चीज और जोड़ दीजिए, हिंदू राष्ट्र। ये सब कुछ हिंदू राष्ट्र के लिए किया जा रहा है, जिसकी घोषणा मोहन भागवत के अनुसार 2024 में सरकार करने की बात करें।
चलिए Bhanu Pratap जी उस पर भी बात करेंगे, लेकिन मैं अभी आपको एक चीज और बता दूं, बिहार सरकार ने भी एक प्रस्ताव पास किया है कि 2010 के फॉर्मेट के आधार पर ही NPR किया जाएगा। इस बात से आप कितना वाकिफ हैं?
देखिए ऐसा है, ये बिहार सरकार ने बिहार की जनता के पीठ में एक तरह से छुरा भोंका, या यूं कहो कि आंख में धूल झोंकी है। क्यों झोंकी है? देखिए कोई भी राज्य सरकार प्रस्ताव पास कर सकती है, आप विधानसभा में प्रस्ताव पास करो, आपने भेज दिया, आपके पास बहुमत है, लेकिन आप प्रस्ताव पास कर रहे हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि यह सब हो गया। लेकिन पूरे बिहार में प्रचार यही हो रहा कि अब तो प्रस्ताव पास हो गया, अब तो 2010 के आधार पर ही NPR होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लोग बताएं।
पूरे बिहार की जनता गुमराह हो रही है।
हाँ।
हालांकि हम लगातार जा रहे हैं, लगातार मीटिंग हो रही है, लगातार समझा रहे हैं। हकीकत यह है कि ये जो NPR हो रहा है ये सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से हो रहा है।
हम्म।
तो कोई भी स्टेट गवर्नमेंट ज्यादा से ज्यादा प्रस्ताव पास करिए, कह सकती है कि भाई ऐसा नहीं करो, ऐसा कर लो।
अच्छा, कुछ चेंज कर सकती है राज्य सरकार जो है।
हाँ, वो ये राज्य सरकार चेंज नहीं कर सकती। राज्य सरकार केवल निवेदन कर सकती है कि इसको ऐसे नहीं ऐसे कर लो, चेंज करने का सुझाव दे सकती है।
जी।
उस सुझाव को माने ना माने ये सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर है। और आप जानिए कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों मानेगी। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट इस सुझाव को मानेगी तो केवल बिहार के लिए थोड़ी मानेगी, पूरे देश के लिए मानना पड़ेगा। भाई एक तरह का कानून ही पूरे देश में लागू होगा ना, एक ही तरह की व्यवस्था होगी। सो ऐसा नहीं हो सकता कि बिहार के लिए तो 2010 के आधार पर करा लिया जाए और पूरे देश के लिए जो वर्तमान वो है उस पर करा लिया जाए, ऐसा नहीं होगा। सो बिहार सरकार में नीतीश कुमार जो हैं बिहार की जनता की आंख में धूल झोंक रहे हैं। ये किसी हालत में होने वाला नहीं है। ये वर्तमान में जो 21 इसके कॉलम है उसी आधार पर होगा, जिनके विषय में मैंने आपको सारी चीजें अभी बताई हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा एडवोकेट Bhanu Pratap जी, एक बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, लोगों को गुमराह किया जा रहा है इस देश के S C S T O B C समाज को, तो मैं उसी विषय में बात करना चाहूँगा जो NPR और NRC और CAA के विषय में जो है आरएसएस बीजेपी के लोग जो है वो S C S T O B C के समाज के लोगों के साथ में एक दुष्प्रचार किया जा रहा है कि इससे आपको कोई खतरा नहीं है, लेकिन मुसलमानों को इससे सबसे बड़ा खतरा है, वही इससे बाहर होंगे। और जब मुसलमानों की नागरिकता खत्म होगी तो उनकी जो ज़मीन है, उनका बैंक बैलेंस है, उनका घर दुकान है, उनकी जो संपत्ति है, वो सब ज़मीन जायदाद जो है यहाँ के लोगों को, यानी कि S C S T O B C के लोगों को मिल जाए। तो ये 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 जो दुष्प्रचार चल रहा है पूरे देश के अंदर आरएसएस और बीजेपी के लोगों की तरफ से, तो आप क्या कहना चाहेंगे इस विषय पे?
देखिए, ये बात जो है ये बहुत बड़ी खतरनाक स्थिति है। ये आपने जो सवाल पूछा है ये मैंने भी कई जगह सुना है और मैं लोगों को इसका बाकायदा तरीके से जवाब देता हूं।
हम्म, हम्म। जी।
आप ये देखिए कि जो सर ये आरएसएस, क्योंकि ये हमेशा लोगों को गलत प्रचार करते हैं, गुमराह करते हैं, झूठ बोलते हैं। सो इन लोगों से जो लोग इस प्रचार में आ रहे हैं, गुमराह हो रहे हैं, विशेषकर दलित समाज के लोग, यानी एससी एसटी दलित और आपके आदिवासी लोग और ओबीसी के लोग, जिनको ये बताया जा रहा, बहकाया जा रहा है कि इससे केवल मुसलमान को नुकसान है और जब मुसलमान की नागरिकता खत्म हो जाएगी तो इनकी जो संपत्ति है, इनका जो पैसा है, घर, मकान, दुकान, जमीन, वो सब आप ही के लिए तो रह जाएंगे। ये बहुत ही खतरनाक स्थिति है, बहुत बड़ा झूठ और फरेब है, धोखा है। एक तो इसको इस तरह से समझिए आप कि नागरिकता जो जानी है, अगर नागरिकता केवल मुसलमान की, मैंने आपको बता दिया मुसलमान की नहीं जाएगी, इस देश के हर किसी की जाएगी नागरिकता, जो बहुत बड़ी संख्या में 130 करोड़ में से कम से कम 80-90 करोड़ लोग नागरिकता से बाहर होंगे।
ये केवल उनको नागरिक रहने देंगे जो इनके हिंदूवादी और आरएसएस के जो लोग हैं, ताकि चंद लोग रह जाएं और बाकी लोगों को नागरिकता खत्म करके उन्हें दोयम दर्जे के नागरिक बना के उनका वोट का अधिकार सब खत्म कर दिया जाए, ताकि ये हमेशा के लिए इस देश पर राज कर सकें। ये है इनकी नीति और उसके लिए ये जो प्रचार कर रहे हैं, ये जो कैसे भाई आएगी भाई, दलित लोगों को जो बताया जा रहा है दलितों के पास कैसे आएगी नागरिकता? अगर खत्म होती है किसी भी व्यक्ति की तो नागरिकता खत्म होने से उसका वोट देने का अधिकार खत्म होता है, और वोट देने का अधिकार खत्म है तो उसका इलेक्शन लड़ने का भी अधिकार खत्म हो जाता है। और जैसे ही ये अधिकार खत्म हो जाते हैं, जो व्यक्ति नागरिक नहीं है तो उसकी जो संपत्ति है उसे कब्जे में कौन लेता, किसके पास जाएगी? सरकार के पास।
सरकार के पास।
सरकार के पास जाएगी। उसका जो पैसा है किसके पास जाएगा? सरकार के पास। उसका घर, मकान, दुकान उसे कौन कब्जे में लेगा? सरकार।